How to fix WhatsApp status current send problem तो दोस्तों यह आपको भी अपने My status आपको यहाँ पर जो शो करता है यह आप अपने status को जो है अपलोड करने का कोशिश कर रहे हैं लेकिन यहाँ पर जो है दोस्तों current send का error आपको दिखाता है तो इस error को आप कैसे solve कर सकते हैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा वीडियो के साथ बने रहे हैं साधी साथ चैनल को भी subscribe कर दिजेगा दोस्तों यहाँ पर देखिए यह problem का solution में आपको तीन solution बताऊंगा ठीक है यह तीन solution बताऊंगा और तीन settings आपको करना है सबसे पहला तो दोस्तों आप जो है अपने mobile का जो है settings आपना what's up का आपका settings पर जाना है 3 dot यहाँ पर चले जाईए एक बार और settings पर चले जाईए उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर data and storage usage पर जाना है उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है यहाँ पे इसे low data usage पे आपको click कर लेना है ठीक है on कर दिना है बेक जाना है उसके बाद में दोस्तो आपको एक बार जो है दुबारा से यहाँ पे retry कर लेना है ठीक है दुबारा से आप एक बार retry करके देख ली जगा क्योंकि दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि हम जो file को यहाँ पे upload करते हैं वो ज्यादा heavy होने के वज़े से यहाँ पे upload में problem होता है और current send हमें यहाँ पे show करता है तो मैंने जो बताया वो करके देखे हो जाता है सही है यदि नहीं होता है तो दूसरा setting और restart कर लिजए उसके बाद में flight mode को फिर से off करके एक बार आप whatsapp में जाके देखिएगा आपका problem solve हो जाना चाहिए फिर भी नहीं होता है third solution में आपको बताऊंगा जो कि permanent आपका काम करेगा उसके लिए आपको app management में आना है या फिर आपके mobile में application manager शो करेगा ठीक है तो दोस्तो बेसिकले आपको applications पे आना है ठीक है installed apps के नाम से भी शो कर सकता है यहाँ पे आपको whatsapp ढुनना है चलिए हम अपना whatsapp ढून लेते हैं यहाँ पे तो दोस्तो यह जो है यदी मैंने दो जो आपको setting बताया वो काम नहीं करता है तब ही आपको यह करना है ठीक है तो whatsapp पे आना है और यहाँ पे दोस्तो आपको क्या करना है whatsapp को एक बार force stop कर देना है इसे आपको force stop कर देना है उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको जो अभी में बताऊंगा यह करना है storage usage पर आना है अभी दोस्तों यहाँ पर में आपको बताऊंगा और बताने से पहले आपको बता दूँ कि ये clear data आपको करना होगा लेकिन करने से पहले आप ध्यान में रखेए कि आपको whatsapp जो ही re-login करना होगा री अपना mobile number verify करना होगा ठीक है तो दोस्तों इसलिए यह आप करना चाहते हैं तब आप इसे कीजेगा clear data पे click करके इसे clear कर दीजेए clear करने के बाद में दोस्तों वापस आप आ जाएए और यहाँ पे permission पे आके यह सारा permission आप enable कर दीजेए सारा permission on कर दीजेगा उसके बाद में दोस्तों जाकि अपना whatsapp को on कीजेए आपका जितना भी problem है वह सारा problem जो है जो status का my current send problem है वह solve हो जाएगा दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आयोगा thanks for watching